नमस्कार स्वागत आपका लोकमत्नी उस हिंदी में मैं हूँ कुमल बड़ुदेकर दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल एक नई मुश्किल में घिरते नजर आ रहे हैं हाल ही में आई एक केग रिपोर्ट में बड़ा घोटाला सामने आया है ये घोटाला करीब 1600 तन अनाच से जुड़ा हुआ है जो दिल्ली की जनता के बीच राशन केंद्रों के माध्यम से बाटा जाना था क्या है ये राशन घोटाला और क्यों एक नई मुश्किल में घिरते नजर आ रहे हैं मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल आईए इस रिपोर्ट में समझते हैं दरसल 23 अप्रेल को आई केग यानी नियंत्रक एवं महालेखा परिक्षक के रिपोर्ट में राशन वित्रण में बड़ी गड़बड़ी पाई गई है करीब 1600 तन अनाच की धुलाई FCI के केंद्रों से राशन वित्रण केंद्र तक ट्रक से होना थी जाज के दौरान पाया गया कि 8 गाड़ियों का रेजिस्ट्रेशन बस टेंपो और बाइक का था वहीं 2016-17 के बीच धुलाई के लिए इस्तेमाल की गई 207 गाड़ियों में से 42 के रेजिस्ट्रेशन थे ही नहीं केग ने अपनी रिपोर्ट में अनाज की चोरी की आशंका जटाते हुए कहा है कि राशन लोगों तक पहुंचा ही नहीं है वहीं कपिल ने इस मामले में कहा है कि ये गोटाला बीते 3 सालों से चल रहा है कपिल के मुताबिक केक की रिपोर्ट पर भरोसा करें तो हर महीने करीब 150 करोड रुपए का राशन गायब हो रहा था एक साल में करीब 1800 करोड रुपए का घोटाला किया गया बीते तीन सालों का लेखा जोखा निकाले तो यह करीब 54 करोड रुपए का घोटाला होगा कपिल ने कहा कि दिल्ली सरकार को बीती 31 जनवरी को फरजी कार्ड के डाटा की सूचना मिली जाच के बाद 28 फरवरी को 4 लाग कार्ड फरजी निकले लेकिन 10 मार्च 2018 को दिल्ली सरकार के मंत्री इमरान हुसेन नहीं आदेश दिया कि फरजी कार्ड निरस्त नहीं होंगे वही कपिल शर्मा सहित कॉंग्रेस ने इस पूरे मामले की CBI जाच की मांग की है जबकि BJP ने इसमें सरकार की मिली भगत का आरोप लगाया है इस पूरे मामले में मुख्यमंत्री केजरिवाल ने सफाई देते हुए कहा है कि केग द्वारा उजागर भष्टा चार या आनियमित्ता के हर मामले में दोशियों के खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी फिलहाल केजरिवाल इन दिनों माफी मांगते नजर आ रहे हैं लेकिन देखना होगा कि वे इस मामले में अपने विरोधियों से कैसे निपटते हैं अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और नीचे दिये गए घंटी के आइकन को जरूर प्रेस करें हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक करें फिलहाल इस खबर में इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें लोकमत नियूस डॉटिन के साथ